Om Birla, बता दें कि लोकसभा अध्यक्ष Om Birla Jaipur के दौरे पर हैं। इस बीच लोकसभा अध्यक्ष Om Birla गोविंद देव जी मंदिर दर्शन करने के लिए पहुंचे हुए हैं। ये लाइव तस्वीर आपके टीवी स्क्रीन पर। गोविंद देव जी के दर्शन करते हुए लोकसभा अध्यक्ष Om Birla आपको नजर आ रहे होंगे। बता दें कि लोकसभा अध्यक्ष Om Birla Jaipur के दौरे पर हैं और इस बीच Om Birla गोविंद देव जी मंदिर दर्शन करने के लिए पहुंचे हुए हैं। उनके साथ कई और लोग भी मौजूद हैं। गोविंद देव जी की आराधना करते हुए लोकसभा अध्यक्ष Om Birla आपको नजर आ रहे होंगे। देखिए, उनके सामने मत्था टेका है लोकसभा अध्यक्ष Om Birla ने। उनकी आराधना करते हुए लोकसभा अध्यक्ष आपको नजर आ रहे हैं। सभी का अभिनंदन स्वीकार करते हुए लोकसभा अध्यक्ष आपको दिखाई दे रहे होंगे। अब देखिए, मंदिर से बाहर जाते हुए लोकसभा अध्यक्ष Om Birla और गोविंद देव जी मंदिर वह दर्शन करने के लिए पहुंचे। Jaipur के आराध्य माने जाते हैं गोविंद देव जी और उनके दर्शन करने के लिए पहुंचे लोकसभा अध्यक्ष Om Birla. देखिए, वह दर्शन कर चुके हैं और अब मंदिर से बाहर जाते हुए आपको नजर आ रहे हैं। इसके साथ सभी का अभिनंदन स्वीकार करते हुए Om Birla आपको नजर आ रहे हैं। तो ये लाइव तस्वीर हम आपको सीधे गोविंद देव जी मंदिर से दिखा रहे हैं। लोकसभा अध्यक्ष Om Birla गोविंद देव जी मंदिर पहुंचे हैं। उन्होंने भगवान के दर्शन किए। Jaipur के आराध्य माने जाते हैं गोविंद देव जी और इस बीच लोकसभा अध्यक्ष Om Birla ने गोविंद देव जी के दर्शन किए, उनकी आराधना की और अब वह मंदिर से बाहर निकलते हुए। फिलहाल देखिए, ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। सभी का अभिनंदन स्वीकार किया। Om Birla को माला और साफा भी पहनाई गई, उनका मान सम्मान किया गया।
विजय जी ऑडियो चेक कर लें।
तो देखिए, वहाँ पर ये जनता से बात करते हुए भी नजर आ रहे होंगे आपको लोकसभा अध्यक्ष Om Birla. ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं।
सामूहिक गौड़ और महेश मेला में शिरकत करेंगे लोकसभा अध्यक्ष Om Birla, लेकिन फिलहाल वह गोविंद देव जी मंदिर पहुंचे हैं। उन्होंने आराध्य के दर्शन किए, उनकी आराधना की और साथ ही उन्होंने देश और प्रदेश के लिए खुशहाली की भी कामना की है ताकि प्रदेश में सभी लोग स्वस्थ रहें। और देखिए अभी लोगों से बात करते हुए भी आपको लोकसभा अध्यक्ष Om Birla नजर आ रहे हैं। महेश मेले में भी वह शिरकत करेंगे, वहां पहुंचेंगे। फिलहाल की लाइव तस्वीरें आपको हम सीधे गोविंद देव जी मंदिर से दिखा रहे हैं। और आपको ये भी बता दें कि साढ़े आठ बजे वह विद्याधर स्टेडियम में भी पहुंचेंगे, वहां पर कार्यक्रम में शिरकत करेंगे, जिसको लेकर तैयारी भी वहां पूरी हो गई है। लेकिन उससे पहले लोकसभा अध्यक्ष Om Birla गोविंद देव जी मंदिर पहुंचे हैं। Jaipur के आराध्य माने जाते हैं गोविंद देव जी और उनके दर्शन करने के लिए लोकसभा अध्यक्ष Om Birla पहुंचे। फिलहाल देखिए मंदिर से बाहर निकलते हुए और उसके बाद विद्याधर स्टेडियम पहुंचेंगे, महेश मेले कार्यक्रम में शिरकत करेंगे, वहां से लोगों पर मुलाकात भी करेंगे और इस बीच लोगों का जमावड़ा भी देखा जा रहा है। लोकसभा अध्यक्ष की एक झलक पाने के लिए लोग काफी बेताब हैं और उनके साथ सेल्फी लेते हुए भी नजर आ रहे हैं। ये तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर हैं, आप देख सकते हैं। लोकसभा अध्यक्ष Om Birla गोविंद देव जी मंदिर पहुंचे। लोग और साथ ही जो जनता है वो काफी उत्साहित है। पूर्व विधायक अशोक लाहोटी भी उनके साथ देखिए मौजूद हैं और भी कई ऐसे कार्यकर्ता हैं जो उनके साथ मौजूद हैं। सुरक्षा लिहाज से पूरा बंदोबस्त किया गया है, पूरी तैयारी भी यहाँ पर की गई थी और तस्वीरें आप देख सकते हैं। पूर्व विधायक भी आपको नजर आ रहे होंगे और लोकसभा अध्यक्ष Om Birla गोविंद देव जी मंदिर से बाहर निकलते हुए। इसके बाद देखिए लगभग साढ़े आठ बजे यानी कि अब से थोड़ी ही देर में वह विद्याधर स्टेडियम पहुंचेंगे। वहां पर एक कार्यक्रम रखा गया है, महेश मेले में शिरकत करेंगे लोकसभा अध्यक्ष Om Birla. ये लाइव तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। तो देखिए गोविंद देव जी Jaipur के आराध्य माने जाते हैं और जब भी लोकसभा अध्यक्ष Om Birla Jaipur पधारते हैं तो वह हमेशा गोविंद देव जी मंदिर पहुंचते हैं, आराध्य के दर्शन करते हैं, उनकी आराधना करते हैं। और इसी बीच लोकसभा अध्यक्ष गोविंद देव जी मंदिर पहुंचे, उन्होंने गोविंद देव जी के दर्शन किए, उनकी आराधना की और वह अब मंदिर से बाहर निकलते हुए, क्योंकि अब उनको विद्याधर स्टेडियम भी पहुंचना है, वहां पर कार्यक्रम है। क्या कुछ कह रहे हैं Om Birla, आइए सुनते हैं।
कहाँ पर? कहाँ पर?
Hello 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 check check check.
हाथ जोड़कर लोगों का अभिवादन स्वीकार करते हुए Om Birla, पत्रकारों ने उनसे बात करने की पूरी कोशिश की, लेकिन आ, समय को लेकर शायद आ, क्या कुछ कह रहे हैं, आइए सुन लेते हैं।
भगवान गोविंद देव जी के दर्शन करने का सौभाग्य मिला। भगवान गोविंद देव जी के प्रति राजस्थान नहीं पूरे देश में बड़ी आस्था है। तो ये मंदिर हम सबको आस्था, विश्वास और जीवन में सत्य और नैतिकता में मार्ग चढ़ने की प्रेरणा देते हैं। भगवान गोविंद देव जी की कृपा सब पे बनी रहे, राजस्थान में समृद्धि आए, खुशहाली आए, प्रगति आई, यही भगवान से प्रार्थना करता हूँ।